Hello so S K electronics work में आपका स्वागत है। कैसे हो आप? आशा करता हूँ आप दोस्तों बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों एलजी का ये led tv आया मेरे पास repair होने के लिए। इसमें समस्या कैसे देखिए, मैंने इसका अडेप्टर तो यहाँ पे लगा के समस्या क्या है इसमें, जैसे इसे कस्टमर ऑन करता है एक दो सेकंड के लिए इसमें लाइट आती है, फिर चली जाती है, आवाज़ ही रह जाती है। तो देखिए मैं आपको चला के दिखाता हूँ। यहाँ पे मैं स्टैंड बाय से रिलीज़ करता हूँ, मैं इसे ऑन करता हूँ यहाँ पे। अब ये स्टैंड बाय में है, स्टैंड बाय से रिलीज़ करता हूँ। देखिए अभी बैक, अभी स्क्रीन पे देखना आप, आई गैल चली गई, ठीक है, एक सेकंड रुकी तुरंत चली गई, ठीक है। यानी कि अभी ये ऑन तो हो चुकी है पर इसमें बैकलाइट नहीं जली, लेकिन इसकी बैकलाइट ठीक है। देखिए अभी ये स्टैंड बाय है, स्टैंड बाय से रिलीज़ करते हैं। देखिए अब यहाँ पे देखना, देखिए आई तुरंत चली गई। तो इसमें दोस्तों ऐसा क्या फॉल्ट है जिस वजह से प्रॉब्लम आ रही है, वो कंप्लीट repair करेंगे और किस वजह से आती है प्रॉब्लम वो बताएंगे, और कहाँ कहाँ पे आपको कितनी वोल्टेज चेक करनी चाहिए, किस किस चीज़ में आपको क्या चीज़ चेक करनी चाहिए। और सबसे मेन चीज़ इस वाली एलईडी जो एलजी कंपनी की होती है, एलजी या हेयर या आपकी फिलिप्स की, तो इनको खोलना बहुत ही कठिन आपके लोगों के लिए हो जाता है। तो पहले मॉडल नंबर दिखा देता हूँ मैं आपको। देखिए दोस्तों बाईस एल एन इकतालीस जीरो पाँच टी ए, ये इसका मॉडल नंबर है, ठीक है दोस्तों। तो इसे हमें repair करनी है। अब दोस्तों इसमें क्या क्या चीज़ देखना है अब इसे कंप्लीट बताते हैं। तो सबसे पहले इसका यहाँ अडेप्टर हटा लेते हैं। दोस्तों ये अडेप्टर का फॉल्ट नहीं होता है, ऐसा प्रॉब्लम जो आती है सिर्फ आवाज़ रह जाती है। कब बहुत से क्या करेंगे अडेप्टर बदल देंगे, अडेप्टर का फॉल्ट ही नहीं है। तो यहाँ पे पहले इसमें दो पेच लगे हुए हैं, इन पेचों को खोल लेंगे। वैसे तो स्टैंड के हैं पर इन्हें भी हम खोल लेंगे, ठीक है। और ऑक्सली ऑक्सी ऑक्स लीड के बीच में जो लगा होता है वो भी करेंगे। और इसका हम पहले कैमरे को सेट कर लेते हैं, हम फिर ज़रा आपको दिखाएंगे। सबसे मेन चीज़ दोस्तों इस led tv को हम खोलना बताएंगे कि इस led tv को सबसे पहले ओपन किया कैसे जाता है। दोस्तों वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, उसके लिए क्षमा चाहता हूँ, पर आपके लिए बिल्कुल ज्ञानवर्धक होगी, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। प्लीज़ एक बार वीडियो को लास्ट तक देखना। हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, आपने कर रखा तो बहुत अच्छी बात है। दोस्तों ये तीन आइटम ले लेंगे हम, एक चिमटी, दो पेचकस बारीक वाले, उससे हमें खोलना होगा। और इसमें लॉक्स होते हैं। देखिए अभी मैं इस पर पहले सेट सही तरीके से रखता हूँ। देखिए जैसे इधर आए तो आपको करना क्या है, एक बारीक पेचकस लेना है और ज़्यादा अंदर नहीं, हल्के हल्के हाथ से आपको एक कोने में आपको वो लगा लेना है, मतलब लॉक्स को में, यानी कि एक पहला लॉक खोल लेना है आपको। कोई सा भी एक पहला लॉक खोल लीजिए, फिर आपको दूसरा लॉक खोलने के लिए आपको अगला पेचकस का यूज़ करना होगा या बारीक चिमटी का। और पेचकस पे आप उंगली लगा के रखिए जिससे कि आगे जाके पैनल पे प्रॉब्लम ना बनाए। तो जैसे मैं यहाँ पे कर रहा हूँ इस तरह से करना आपको, बिल्कुल प्रॉपर हल्के हल्के हाथ से। इसमें आपका पैनल पर नुकसान नहीं होगा, बेफिक्र है। इस पर साइड में बॉन्डिंग <coughs> बॉर्डर बनी है क्योंकि वो काफ़ी इंपॉर्टेंट पैनल है, ऐसा नहीं है लोकल पैनल वो।
तो इससे आप बेफिक्र रहिए, टूट जाएगा, ऐसे नहीं टूटेगा। बहुत ही आराम से काम कीजिए, काम हो जाएगा। और साइड साइड से आपको इसमें ए टू जेड आपको लॉक्स ही मिलेंगे, इसमें आपको कोई भी पेच नहीं मिलेंगे। पेच तो ये सिर्फ स्टैंड के थे जो कि मैंने रिमूव कर दिए, इसमें सारे आपको पेच ही, वो सॉरी लॉक्स ही मिलेंगे। तो आपको लॉक इनके खोलने होंगे। जब तक आप लॉक खोलोगे नहीं, जब तक ये पैनल आपका बाहर नहीं आएगा और आपका फ्रेम यानी कि आप इसे repair नहीं कर पाओगे। तो इसका बहुत ही अलग तरीका है खोलने का। ये तरीका आप समझ लो, जैसे मैं खोल रहा हूँ धीरे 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 आपको सभी लॉक खोलने हैं बहुत ही आराम से। मैंने इधर वीडियो बना भी रखी है, उन्हें भी जाके देख सकते हो। क्योंकि दोस्तों एलईडी टीवी को खोलना और भिड़ना ही सबसे बड़ी कलाकारी होती है, repair करना तो है ही। तो ऐसे जैसे मैं खोल रहा हूँ यहाँ पे, ऐसे ऐसे आराम आराम से करके आप हल्का हल्का हाथ से खोल सकते हो। ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना और नुकीली चीज़ ज़्यादा नहीं लेनी, नॉर्मल लेनी है आपको। ये देखिए एलईडी टीवी खोलने के बहुत सारे औजार आते हैं, पर जिसके पास जो हो उससे खोल लीजिए, पर थोड़ा सावधानी से खोलिए, नुकसान ना हो इस तरह से खोलिए। दोस्तों देखिए ये वीडियो मैं इसलिए बनाई है जिससे कि आपको पता लगे खोलने का भी, क्योंकि खोलने के लिए काफ़ी ज़्यादा मुझे कमेंट आई खोलते कैसे हैं एलईडी टीवी को, तो इसलिए दो तीन मिनट एक्स्ट्रा हो सकती है। पर दोस्तों काफ़ी नए नए मैकेनिक के लिए इंपॉर्टेंट है भाई, जिसने आप सीख रखा उसके लिए तो देखिए उसको बोरिंग लगेगी, और जिसने नहीं सीख रखा वो उसके लिए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ना। तो दोस्तों ऐसे ऐसे आराम आराम से इसे खोल लेना है चारों कोने पे से। जब आप इसे चारों तरफ से खोल लोगे तो इसे फ्रेम को खींचना नहीं है। अभी इसमें एलईडी जो एलजी की होती है इसका यही तरीका अलग है, मतलब जब आप ये ऊपर का फ्रेम उतार लो, खोलना नहीं है, फ्रेम ऊपर नहीं उठाना है बिल्कुल। तो फिलहाल आपको लॉक ही हटाने हैं सिर्फ, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे हटा रहा हूँ, सिर्फ लॉक लॉक हटाने हैं, ठीक है। खास ध्यान रखना है क्योंकि इसमें आपका पेन जो हमारी माइक्रो स्विच लगे होते हैं वे चीज़, या टच पैनल जो आपके सेंसर लगा होता है वो, वो लगा होते हैं, ज्वाइन होते हैं इसमें, ठीक है। तो आप इसे उल्टी तरफ से कर लेंगे, इसे उल्टा कर देंगे ऐसे कैसे, फ्रेम को नहीं उठाना। और जो पीछे का कवर है ये उतारना है। ये उतारने से पहले आप ये ऑक्स ये जो आरसी सॉकेट लगे हुए हैं इनके बीच में एक पेच लगा होता है, उसे आपको खोल लेना है अच्छे से। एक लगे हों, दो लगे हों, किसी में एक हो सकता है, किसी में दो भी हो सकते हैं, किसी में यहाँ पे ए वी वी जी एच का जो सॉरी ये, ये जो आपका केबल लगता है इसमें भी लगा हो सकता है पेच। तो आराम से ऐसे आपका एल ई डी टी खुल जाएगा, ठीक है। ये एल ई डी आपका खुल चुका है। इस तरह से आपको ब्रांडेड कंपनी एल जी वगैरह का टीवी खोल लेना है। तो हमने खोल लिया। सबसे पहला स्टेप इसमें आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको पूरी सफाई करनी है। और ये जो फॉल्ट होता है दोस्तों ये आपकी इन्वर्टर कार्ड का होता है। इन्वर्टर कार्ड क्या होता है, जो हमारी बैकलाइट होती है, यानी बैकलाइट क्या, जो हमारे पैनल में हमारे दृश्य को चमकाती है पीछे से। ये पहले क्या होता था सिनेमा हॉल में भाई पर्दे पे आपको लाइट डाली जाती थी, और जब तक पर्दे पे लाइट नहीं जलती तो पर्दे पे क्या चमकेगा। ऐसे ही आपके एल ई डी में होता है, पर्दे पे आपकी लाइट डाली जाती है और उसी लाइट में प्रॉब्लम है, उसी लाइट को चलाने वाली मशीन में प्रॉब्लम है, यानी कि जो उस लाइट को बैक, उसे बैकलाइट बोलते हैं। यानी कि एक पर्दे पे अगर इस बैकलाइट डल रही है वो उसे चलाने वाला मैकेनिक जो है इसका मशीनरी वो ख़राब है, तो उसे repair करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे एल वी डी एस केबल को निकाल के इसे देखेंगे ज़्यादा गंदा तो नहीं, अगर ये ज़्यादा गंदा हो रहा है तो इसको आपको साफ़ कर लेना है बहुत आराम से। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे निकाल लिया है, इसको आज आराम से साफ़ कर लेना है। तो ये गंदा तो नहीं है, इसे दोबारा से हम इसे ऐसे ही लगा देंगे, ठीक है। तो हमने ये आपको पैनल की तरफ, सॉरी, ये हमने मदरबोर्ड की तरफ से खोला, अब आपको पैनल की तरफ से खोलना है। तो पैनल की तरफ से आपको आसानी से उतारना है, कोई जल्दबाजी नहीं करनी है और बहुत ही हल्का से निकल जाएगा। दोनों तरफ से पिन दबाइए या किसी चिमटी से या किसी आपको किसी भी औजार से हल्के हाथ से, जिससे कि आपका पत्ता ना कटे, और इसको आराम से निकाल लेना है। तो ठीक है, ये निकल चुका है और इसको भी अच्छे से देख लेना, अगर ज़्यादा गंदा है तो साफ़ कर लीजिए, है ना, थोड़ा बहुत आप साफ़ करके ब्लेड से रख दीजिए, इसको वापस ऐसे ही लगा दीजिए, जो जिससे कि प्रॉब्लम आगे तक ना आए। तो जो मैंने आपको बताया था फॉल्ट, वो फॉल्ट कहाँ है अभी हम दिखाएंगे, क्योंकि ये ज़्यादातर एलईडी में प्रॉब्लम आती है और बहुत ही ज़्यादा आती है, क्योंकि मेरे पास आई थी repair होने के लिए पहले भी ऐसी प्रॉब्लम, पर वो फ़िलिप्स की थी, वो एलजी की नहीं थी। तो एलजी की आई है, मैं आपको बताऊंगा। ये तो हमारा फाइनल होगा यहाँ से, तो इसको हमारा ऐसे लगा के छोड़ देना है। तो ये तो क्लियर है। अब हमारा जो इन्वर्टर कार्ड है इसमें, यानी कि जो बैकलाइट है उसे चलाने के लिए जो उसमें समस्या है, या तो बैकलाइट में भाई सीरीज़ बल्ब में किसी में प्रॉब्लम हो, या उसके पत्ते में प्रॉब्लम हो, या वायर में प्रॉब्लम हो, या वोल्टेज में प्रॉब्लम हो। तो फिर एक बार दोबारा से चेक कर लेंगे। यहाँ पे दोबारा से मैं चेक करता हूँ, देखिए यहाँ पे डिस्प्ले पे फोकस करना दोस्तों, डिस्प्ले पे। मैं इसे दोबारा ऑन करूँगा। देखिए मैं इसमें चार्जर लगाता हूँ इसका, यानी कि एक तरह से चार्जर कर लीजिए, अडेप्टर कह लीजिए, इसे चलाने वाला कुछ भी कह लीजिए जो आपको अच्छा लगे, पर अडेप्टर है इसका, उन्नीस वोल्ट का होता है ये। इन वाले इसमें उन्नीस वोल्ट लगाया था, बारह वोल्ट नहीं होता, ठीक है दोस्तों। उन्नीस वोल्ट वन पॉइंट सेवन या वन या दो एम्पियर का, ठीक है। मैं स्टैंड बाय से रिलीज़ करता हूँ, डिस्प्ले में देखना, देखिए डिस्प्ले आई तुरंत चली गई। <coughs> तो ये फॉल्ट है, ठीक है। अब इसमें क्या करना है आपको, पहले सभी बैकलाइट के जो पत्ते गए हुए हैं, देखिए कोने में आपको देख सकते हो एलसीडी के, ये जो एलईडी टीवी है इसको कोने में आपको सीधा हाथ की तरफ आगे की तरफ जाके देखोगे तो वहाँ पे एक बैकलाइट का पत्ता लगा हुआ है। तो पहले तो हम यहाँ पे एक बार जो अडेप्टर है इसकी वोल्टेज नाप लेंगे। यहाँ पे पूरी उन्नीस वोल्टेज हमें मिल रही है या नहीं, उन्नीस पॉइंट कुछ में मिल सकती है आपको रीडिंग। तो देखें उन्नीस पॉइंट हमें जीरो पाँच मिल रही है, तो ये हमारा यानी कि अडेप्टर ठीक है, अडेप्टर की प्रॉब्लम नहीं है। अगर अडेप्टर की वजह से भी एक परसेंट आई समस्या कर जाता है अगर वोल्टेज वीक होती है, तो उन्नीस पॉइंट पाँच के आसपास हमें वोल्टेज मिल रही है, ये ठीक है अडेप्टर। तो अडेप्टर की ये समस्या नहीं है। तो ये ये चीज़ चेक करनी चाहिए अगर आपको इस तरह की आपकी समस्या आती है, ठीक है। तो अडेप्टर ठीक है। अब हमें देखिए मैं आपको वोल्टेज इसकी दिखा देता हूँ, बिल्कुल जो आपको बिल्कुल श्योर यकीन हो जाए। देखिए यहाँ पे देख सकते हो उन्नीस वोल्टेज है, ठीक है। अडेप्टर को वापस इसे ऐसे ही लगा देते हैं, अडेप्टर की ये समस्या नहीं है। और मैं अभी ये कैमरे को फोकस करता हूँ और आपको बिल्कुल क्लियर दिखाता हूँ कि किस तरह से आपको करना है। अब देखिए दोस्तों इसे वापस इसे ऐसे लगा देंगे। अब ऐसी कंडीशन में देखिए सबसे पहले हमें एक बार डिस्प्ले को भी जांच लेना होगा। वो काम करने से पहले देखिए वहाँ पे पहले एक बार मैं आपको दिखा दूँ, ये कोने पे से मैंने एल वी ये जो हमारा बैकलाइट का जो यहाँ पे देखिए कनेक्टर लगा हुआ है उसको हम निकाल देते हैं। पहले यहाँ पे अडेप्टर को हटा लेते हैं दोबारा से, एक बार हटा के दोबारा लगाते हैं। तो हमें क्या करना है, हमने बैकलाइट का वो निकाल दिया और हमने स्टैंड वायर से रिलीज़ की, एलसीडी को स्टैंड वायर से रिलीज़ की और हमारी स्टैंड वायर से रिलीज़ हो चुकी है। तो पैनल चेक करने के लिए क्या करेंगे, इस पर टॉर्च मार के देखेंगे। देखिए टॉर्च मार के देखेंगे, आपको अगर कुछ दिख रहा है नाम चालक को भी, देखिए कैमरे में नहीं दिखेगा, अगर आप जब रियलिटी में repair करोगे तो आपको कुछ ना कुछ नंबर नज़र आएंगे। अगर आपको नंबर नज़र आते हैं और आपको इसमें लाइट नहीं आए तो समझ जाइए बैक लाइट ही ख़राब है। अगर आपके कोई भी नंबर नहीं आए तो ग्राफिक की आईसी ख़राब है। ग्राफिक की आईसी के लिए आपको एलवीडीएस चेंज कर देना है या उसको साफ़ कर देना है, तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो एक बार हम बैकलाइट का ये पत्ता दोबारा से लगा देते हैं, क्योंकि एक दो बार ऐसा हो जाता है गंदगी की वजह से प्रॉब्लम हो जाती है। और आपको दोबारा से एक बार चेक कराते हैं। तो मैं एक बार फाइनली इसको दोबारा टेस्ट करता हूँ। तो दोस्तों देखिए एक बार यहाँ पे बैकलाइट आई और यहाँ पे देखिए शायद रुक चुकी है। देखिए अभी दिखाता हूँ मैं दोबारा से ऑन कर, देखिए तो इसमें नो सिग्नल आ चुका है। इसका कहना मतलब समझ सकते हैं आप इसमें फॉल्ट क्या है। ये जो आपका बैकलाइट का जो पत्ता है इसमें सीरीज़ होके जाती है और जब सीरीज़ में स्पार्किंग हो जाती है तो हमारा इन्वर्टर कार्ड उसे सेंस नहीं कर पाता है एलईडी को, यानी जितनी भी एलईडी लगी होती है। और जब हमने एक दो बार निकाला डाला वो तो वो साफ़ हो गया और वो चलने लगा। देखिए तो दोस्तों ये परमानेंट अभी सॉल्यूशन नहीं हुआ है, चल तो गई है बेशक हमारी एलईडी है, पर परमानेंट सॉल्यूशन कब होगा, या तो उस पत्ते को हम चेंज ही कर दें या हम उसे अच्छे से साफ़ करके दोबारा से लगा दें, उस पर बॉन्ड लगा के कस्टमर को दे दें, परमानेंट प्रॉब्लम सॉल्यूशन हो जाएगा। देखिए बंद करके दोबारा चलाता हूँ तो देखिए दोस्तों अभी देखते हैं, देखिए परमानेंट यहाँ पे आ गया। क्योंकि क्या होता है इन्वर्टर कार्ड जो होता है हमारा, जब हमारी बैकलाइट को वोल्टेज देता है, अगर उस हमारी बैकलाइट कोई भी एक बल्ब ख़राब है या आपका शॉर्टिंग है या किसी वजह से उसमें सीरीज़ में दिक्कत आ रही है, तो एक बार तो वो वोल्टेज देगा, तुरंत ही वो बंद कर देगा। अगर उस पर लोड पूरा पड़ रहा होगा बराबर बैकलाइट के समीप तो क्या होगा, वो करता रहेगा काम। तो ऐसे ही जब तक इस पर हमारा लोड पूरा नहीं पड़ा था, एक वायर स्पार्किंग कर रही थी, स्पार्किंग करने की वजह से हमारा इन्वर्टर कार्ड उसको सेंस नहीं कर पा रहा था, और जब तक सेंस नहीं करेगा तो जब तक तो ऐसे ही आएगा, एक सेकंड के लिए आएगा, तुरंत वापस चला जाएगा। तो ये फॉल्ट था इसमें, समझ गए। अब हम इस फॉल्ट को बिल्कुल जड़ से ख़त्म करेंगे। तो मैं कैमरे को बिल्कुल फोकस करता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों आप अगर आप एसएससी वगैरह मतलब आप किसी भी वो उसकी तैयारी कर रहे हैं नो सरकारी नौकरी, तो आपको एक लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, उस चैनल पे जाके देख सकते हो। काफ़ी अच्छे से समझा रहे हैं, हमारे गांव के ही हैं और काफ़ी मेहनत कर रहे हैं चैनल पे। प्लीज़ एक बार गाइस सपोर्ट ज़रूर करना, बेशक आप नोटिफिकेशन ऑफ कर दिए पर प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब ज़रूर करना भाई, आपसे विनती है, मैं कुछ कह रहा हूँ तो प्लीज़ एक बार मानिए गाइस, काफ़ी अच्छे हैं बंदे, एक बार विजिट करके देखना दोस्तों। कुलदीप क्लासेस के नाम से काफ़ी अच्छा चैनल है।
तो दोस्तों देखिए हमने एल वी डी एस का ये सॉरी ये जो हमारी बैकलाइट का जो यहाँ पे ये केबल है, इसको हम यहाँ से दूसरी तरफ से निकालते हैं और ऊपर की तरफ से भी। ऊपर की तरफ से सीधा कनेक्शन बोर्ड से आया हुआ है। और दूसरा जो यहाँ पे एल वी ये जो बैकलाइट की पत्ती होती है नीचे, क्या होता है ये एल सी डी में और एल ई डी में यही डिफरेंस होता है। एल ई डी में हमारे पीछे से बैकलाइट दी जाती है और इसमें ऊपर की तरफ से पत्ती दी जाती है। तो ये जो दोस्तों हमारा पत्ता है, ये जो देख रहे हैं आप कनेक्टर, तो ये हमारे बैकलाइट को कनेक्शन देता है, सीरीज में लगे लगे होते हैं मतलब। तो देखिए दोस्तों लास्ट वाला और सबसे पहले वाला, इन पे हमारा कार्बन लगा हुआ है, काला काला आपको अलग ही दिख रहा होगा। ये देखिए दोस्तों ये जो आपको दिख रहा है ये सफ़ेद वाले बड़े कनेक्टर पे। तो हम क्या करेंगे, इस कनेक्टर को अच्छे से साफ़ कर देंगे, या तो थिनर से या किसी ब्लेड से, ठीक है, अच्छे से साफ़ करना है, क्योंकि जब तक वो हमारा फुल लोड पे नहीं चलेगा इन्वर्टर कार्ड तुरंत ही बंद हो जाएगा वोल्टेज आकर। और जब वोल्टेज आकर बंद होएगा तो प्रॉब्लम क्या रह जाएगी, वो वहाँ पे बैकलाइट आएगी एक सेकंड के लिए, तुरंत वापस चली जाएगी। तो इसका यही फॉल्ट है, तो इसको साफ़ कर देंगे। और इसको साफ़ करने के लिए आपको सिर्फ आपको कस्टमर से क्या पैसा चार्ज लेना है, आपको कस्टमर से इसका सिर्फ सर्विस चार्ज लेना है, जो भी आप लेते हो अपने हिसाब से। देखिए मैं नहीं बताऊंगा कि कितना लेना है, क्योंकि क्या होता है भाई किसी के एरिया में कितना होता है, किसी के एरिया में कितना होता है। ऐसे ही बताऊंगा तो दोस्तों कोई कहेगा मैं तो इतना ले रहा हूँ, कोई कहेगा मैं इतना नहीं लेना, मुझे ज़्यादा लेना, किसी कम लेना। तो मैं किसी को रिकमेंड नहीं करूँगा कि इतना लीजिए इतना लीजिए, अपने अपना हिसाब है भाई। हमारा गाँव बस्ती में कोई इतना पैसा नहीं दे पाता है, ज़्यादा ज़्यादा मुझे काम के इस काम के सौ या डेढ़ सौ रुपये देंगे, आपको यकीन नहीं होता तो कभी आप आके देख सकते हो। हमारे यहाँ पे कितनी ऐसे पैसा नहीं देते, पर मैं काम बिल्कुल जेन्युइन करके देता हूँ। तो दोस्तों ये मैं यहाँ पे कनेक्टर को प्रॉपर लगा देता हूँ, बिल्कुल फिक्स तरीके से लगाना है। नीचे यहाँ पे एलईडी की एक लंबी पट्टी होती है, सिर्फ एक ही होती है इसमें ऊपर की तरफ से, और इसमें यहाँ पे वो लगाया जाता है। ये जो एलईडी के नॉर्मल पैनल होते हैं, पहले आया करते थे पैनल, अब तो ज़्यादातर एलसीडी यहाँ पे एलईडी के आते हैं। तो इसको मैं अच्छे से लगाना है, बिल्कुल साफ वाफ करके बढ़िया तरीके से, बेहतरीन। तो मैं यहाँ पे इसे ब्लेड से साफ़ कर लूँगा, और जो नीचे की पिन है उसको भी हल्का हल्का आप साफ़ कर सकते हो, बहुत ही हल्का से, ठीक है। बस यही फॉल्ट आता है ज़्यादातर आपकी एलईडी टीवी में पैनल से रिलेटेड, ये ऑन ऑफ की जो समस्या आती है, इसी तरह से आप repair कर सकते हो। और छोटी मोटी प्रॉब्लम फिर भी रहेंगी, मैं वीडियो रेगुलर आपको देता रहूँगा। एलईडी टीवी से काफ़ी सारी वीडियो हमने बना रखी है, हमारे चैनल पे जाके देख सकते हो, आपने देखी नहीं तो। अब देखिए दोस्तों मैं दूर से आपको बिल्कुल दिखाता हूँ, हमने ये लगा तो दी बिल्कुल फिक्स, दोबारा से एलईडी टीवी को हम चालू करके दूर से दिखाते हैं बिल्कुल बढ़िया तरीके से। कनेक्टर हमने लगाया, चार्जिंग यानी जो इसका अडेप्टर है, और एल टी वी यहाँ पे ऑन हो गया है।
अब देखिए दोस्तों, देखिए इसमें आ गया प्रोग्राम। ठीक है दोस्तों, एलईडी टीवी हमारा ओके हो चुका है। देखिए इसमें नो सिग्नल आ चुका है, ग्राफिक भी बन चुके हैं, एलसीडी भी चल चुकी है, बढ़िया तरीके से काम कर रही है। तो दोस्तों इसी तरह से कर सकते हो, बस मेहनत कीजिए, एक एक चीज़ को मतलब ढूँढने की कोशिश कीजिए और वीडियो को समझा करो। जो भी मैं बताता हूँ बिल्कुल समझा करो, क्योंकि बिल्कुल मैं रियल वीडियो बनाता हूँ, जो भी होता है आपके सामने होता है दोस्तों। ठीक है, इसी तरह से आपको फॉल्ट फाइंड करना है और आपकी प्रॉब्लम का हंड्रेड वन परसेंट सोल्यूशन हो जाएगा। देखिए मैं दोबारा से बंद करके चालू करता हूँ और फिर ज़रा देखता हूँ इसको, मैं स्टैंड बाय से रिलीज़ करता हूँ इसको। तो दोस्तों देखिए ये चल चुकी है। ये थोड़ा थोड़ा रेड रेड जो आ रहा है दोस्तों, पहले से ही है, कस्टमर का सिला भी आ गई थी मेरे यहाँ पे, ये पैनल का फॉल्ट है। तो हमारा देखिए एलईडी टीवी ओके हो चुका है। आज के लिए इतना दोस्तों, वीडियो अच्छी हो तो लाइक करना, अपने शेयर करना। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम दोस्तों। आपका दिन शुभ हो।